जय हिंद साथियों, कैसे हो आप सभी। साथियों आप सभी लोग का करंट अफेयर दो तीन दिनों से नहीं चल पा रहा था, इसके लिए माफ़ी चाहेंगे आप सभी लोगों से। लेकिन अब से आप सभी लोग का करंट अफेयर Edu Teria का डेली बेस पे चलाया जाएगा। ये आपका करंट अफेयर पंद्रह नंबर का सेट है, ठीक है। अगर आप सभी लोगों ने इसके पहले का सेट अभी तक नहीं लगाया है तो उसको जाइए, प्लेलिस्ट बना दिया गया है, वहाँ से जाकर के आप इसको रिविजन कर सकते हैं, ठीक है। और हाँ, आप सभी लोग का दस दिनों के अंदर ये आपका सेट पूरा खत्म कर दिया जाएगा, यानी टोटल इसमें पच्चीस सेट दिया गया है और हर एक सेट में पचास क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में शेयर किया कीजिए, ताकि और भी लोग इस वीडियो के माध्यम से अपना करंट अफेयर बेहतर कर पाएंगे। और इस सेट का जो कट ऑफ है, याद रखिएगा कट ऑफ, ये आपका इस सेट का कट ऑफ कम से कम पैंतीस प्लस आप सभी लोग का क्वेश्चन यहाँ पे सही होना चाहिए। यानी आप इसमें पैंतीस क्वेश्चन भी सही करते हैं करंट अफेयर में, तो सोचिए कि आप सभी लोग का करंट अफेयर का जो तैयारी है वो बेहतर तरीके से चल रहा है। तो कोशिश कीजिएगा पैंतीस प्लस आप सही करने का। तो चलिए सेट को शुरू कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है कि हाल ही में भारत का पहला खिलौना विनिर्माण क्लस्टर किस राज्य में खोले जाने की घोषणा की गई है? चलिए बताइए आंसर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, कर्नाटक में। याद रखिएगा कर्नाटक में खिलौना विनिर्माण क्लस्टर खोले जाने की घोषणा की गई है। क्वेश्चन नंबर टू, विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट के अनुसार विश्व के सर्वाधिक प्रदूषित देशों की सूची में प्रथम स्थान किसका है? तो प्रथम स्थान देखा जाए तो बांग्लादेश का हो जाएगा, याद रखिएगा बांग्लादेश। क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है Gandhi Hinduism the struggle against Jinnah पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो पुस्तक के लेखक आपके हो जाएंगे मोहम्मद जावेद अख्तर अकबर। याद रखिएगा आपका आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा। नोट करते चलिएगा सभी लोग, pdf भी डाउनलोड कर लीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। किस राज्य सरकार द्वारा उद्यमियों को चिकित्सा प्रौद्योगिकी क्षेत्र में अपने विचारों का परीक्षण करने हेतु एक प्लेटफॉर्म प्रदान करने के लिए प्रोजेक्ट तेज लॉन्च किया गया है? याद रखिएगा project Tej, very important question यहाँ से आपका ये बन जाता है। तो आप उत्तर क्या करेंगे? आपका उत्तर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी तेलंगाना में। पैंतीस प्लस सभी को सही करना है ये करंट अफेयर में, तभी आपका करंट अफेयर का जो सेट है वो बेहतर तरीके से हो पाएगा। भारतीय वायुसेना ने पहली बार स्वदेशी जेट जेट जैव ईंधन का प्रयोग किस विमान में किया? किस विमान में किया था? तो याद रखिएगा ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा ए एन थर्टी टू। मैं फास्ट करा रहा हूं ताकि आप सेट के तरीके से आप इसको सॉल्व कर पाएँ। फरवरी दो हज़ार बीस में पुर्तगाल के राष्ट्रपति भारत की चार दिवसीय यात्रा पर हैं। पुर्तगाल के राष्ट्रपति कौन हैं?
तो पुर्तगाल के राष्ट्रपति देखा जाए तो ऑप्शन ए हो जाएगा मार्सेलो रूबे मार्सेलो रुबेला। याद रखिएगा आपका आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन पे। वर्ष 2020 में 2 फरवरी को मनाया गया आर्द्र भूमि दिवस का थीम क्या था? आर्द्र भूमि का थीम आपको याद होना चाहिए, वेटलैंड एंड बायोडाइवर्सिटी हो जाएगा, यानी आपका आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट कहता है कि फरवरी 2020 में अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की भारत यात्रा के दौरान नमस्ते ट्रंप का आयोजन किस स्टेडियम में किया गया? तो ये आपका किया गया था सरदार पटेल स्टेडियम में। याद रखिएगा आपका आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में किस भारतीय बैंक बैंक ने आई बॉक्स नामक self service delivery facility launch की है? तो देखिए इसका सही उत्तर आपका आईसीआईसीआई हो जाएगा, यानी आपका आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन कहता है बजट 2020 की घोषणा में दूध, मांस तथा मछली सहित खराब होने वाली सभी वस्तुओं के लिए क्या स्पेशल किया गया है? तो यहाँ पे स्पेशल देखा जाए तो किसान रेल की शुरुआत की गई है, यानी ए आपका सही उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के किस शहर को हाल ही में यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर के रूप में घोषित किया गया है? तो ये आपका घोषित किया गया है जयपुर को, याद रखिएगा आपका आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कहता है केंद्र सरकार द्वारा भारत के किस शहर में भारत पर्व 2020 का आयोजन किया जा रहा है? तो इसका सही उत्तर आपको देखने को मिल जाएगा ऑप्शन बी नई दिल्ली को, याद रखिएगा नई दिल्ली को। क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है कि भारत की सिफारिश पर निम्नलिखित में से किस दिन संयुक्त राष्ट्र द्वारा अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस मनाने की घोषणा की गई है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 21 मई को, ठीक है, 21 मई को और कौन सा दिवस मनाया जाता है आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। आर्थिक सर्वेक्षण 2020 के अनुसार भारत की अर्थव्यवस्था में सेवा क्षेत्र का योगदान कितने प्रतिशत रहा है? तो याद रखिएगा सेवा क्षेत्र का जो प्रतिशत रहा है कितना, तो याद रखिएगा 55 प्रतिशत रहा है। क्वेश्चन नंबर 15 कहता है कि 1 नवंबर से 10 नवंबर के मध्य हुनर हॉट का आयोजन कहाँ पे किया गया है? चलिए बताइए। थोड़ा बहुत आप सभी लोग को ट्रैफिक की आवाज़ आ रही होगी, इसको आप इग्नोर करिएगा। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा प्रयागराज यानी इलाहाबाद में। क्वेश्चन नंबर 16 कहता है कि नवाचार महोत्सव 2020 को आयोजन कहाँ पे किया जा रहा है? तो ये आपका किया जा रहा है अरुणाचल प्रदेश में, याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय राजमार्गों के निर्माण कार्य में तेजी लाने के लिए किस पोर्टल को लॉन्च किया गया है?
तो ये लॉन्च किया गया है गाती, याद रखिएगा गाती आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18 कहता है कि हाल ही में 150 रणजी मैच खेलने वाले क्रिकेटर कौन बन गए हैं? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा वसीम जाफर, याद रखिएगा आपका आंसर यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। क्वेश्चन नंबर 19 कहता है कि नर्मदा महोत्सव किस राज्य में मनाया जा रहा है? तो ये आपका मनाया जा रहा है कहाँ पे? तो मध्य प्रदेश में, याद रखिएगा सभी लोग। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कहता है कि स्कूलों में बच्चों की उपस्थिति को बढ़ाने के लिए आओ स्कूल चलें अभियान की शुरुआत किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश ने किया है? चलिए बताइएगा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। क्या हो जाएगा? जम्मू कश्मीर आपका राइट आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। भारत के किस राज्य ने जल परियोजना के लिए विश्व बैंक के साथ 88 मिलियन डॉलर का ऋण समझौता किया है? इसका सही उत्तर आपका असम हो जाएगा, याद रखिएगा असम। क्वेश्चन नंबर 22 कहता है किस देश ने 350 किलोमीटर प्रति हॉर्स की स्पीड से चलने वाली ड्राइवर लेस बुलेट ट्रेन चलाई है? तो याद रखिएगा आपका आंसर यहाँ पे चीन हो जाएगा, वहाँ क्योंकि वहाँ पे आ, जो आ, ड्राइवर उसमें नहीं था। सीधा सा क्वेश्चन ये पूछा गया है कि ड्राइवर लेस पूछा गया है, ठीक है। किसानों को सशक्त बनाने तथा उसकी उनकी आय को दुगना करने के उद्देश्य से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस कार्यक्रम का शुभारंभ किया है? चलिए बताइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 23 का ऑप्शन ए, याद रखिएगा किसान क्रेडिट प्रोग्राम, यानी आपका आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा। नोट करते चलिएगा सभी लोग। निम्नलिखित में से कौन हाल ही में पुर्तगाल के पुनः प्रधानमंत्री बने गए हैं? चलिए बताइए। तो आपका आंसर यहाँ पे एंटोनियो कोस्टा हो जाएगा, याद रखिएगा एंटोनियो कोस्टा। क्वेश्चन नंबर 25 कहता है किस भारतीय पूर्व क्रिकेटर क्रिकेट खिलाड़ी को अमेरिका क्रिकेट टीम का मुख्य कोच बनाया गया है? चलिए बताइए। तो आपका आंसर यहाँ पे अरुण कुमार हो जाएगा, याद रखिएगा आपका आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26 कहता है कि भारत का कौन सा रेलवे स्टेशन आईएसओ प्रमाणन वाला देश का पहला रेलवे स्टेशन बन गया है? चलिए बताइए। चलिए तो देखिए इसका 26 का आंसर देखा जाए तो आपका गुवाहाटी रेलवे स्टेशन हो जाएगा, यानी आपका आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। Cricket world cup the India Indian challenge के लेखक कौन हैं? इंडियन चैलेंज के लेखक देखा जाए तो आशीष रे हो जाएगा, यानी आपका आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को Bill and Melinda Gates Foundation द्वारा ग्लोबल गोल गोलकीपर अवार्ड किस योजना के लिए दिया गया है?
तो ये दिया गया है किसके लिए? तो स्वच्छ भारत मिशन के द्वारा ये इनको अवार्ड दिया गया है, आप इनको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि असम के एनआरसी की अंतिम सूची जारी की गई, जिसमें कितने लोगों को असम का गैर नागरिक घोषित किया गया है? तो इसका सही उत्तर आपका लगभग 19 लाख हो जाएगा, याद रखिएगा लगभग 19 लाख। निर्वाचन आयोग द्वारा किस राज्य के नेशनल पीपुल पार्टी को आठवीं राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा प्रदान किया गया है? तो ये आपका प्रदान किया गया है मेघालय के द्वारा, याद रखिएगा आपका आंसर ए हो जाएगा। ब्रज्र वज्र पहाड़ वज्र प्रहार भारत एवं अमेरिका के मध्य संचालित होने वाला कौन सा अभ्यास है? चलिए बताइए, तो ये कौन सा अभ्यास है? तो याद रखिएगा थल सेना, आपका आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा। मई 2020 में, सॉरी मई 2019 में ओरछा शहर को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में शामिल किया गया। यह शहर किस राज्य में स्थित है? सभी का राइट आंसर आना चाहिए, तो आपका आंसर यहाँ पे 35 प्लस सभी का सही होना चाहिए। तो 32 का आंसर देखा जाए तो आपका क्या हो जाएगा? याद रखिएगा मध्य प्रदेश हो जाएगा। सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक में अग्रणी राज्य कौन सा है? तो अग्रणी राज्य देखा जाए तो आपका क्या हो जाएगा? याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश हो जाएगा, याद रखिएगा सभी लोग। क्वेश्चन नंबर 34 कहता है कि विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2019 में भारत का स्थान क्या रहा है? तो भारत का स्थान देखा जाए तो छठा हो जाएगा, यानी आपका आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। भारत में किस वर्ष तक मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है? मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है, तो याद रखिएगा आपका आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा 2030 तक। क्वेश्चन नंबर 36 कहता है प्रधानमंत्री मोदी जी ने अपने दूसरे कार्यकाल में पहली विदेशी यात्रा किस देश से की है? वेरी इंपॉर्टेंट, ये एग्जाम में पक्का पूछा जा सकता है, तो इसको आप भूलिएगा नहीं, याद रखिएगा इसका आंसर मालदीव हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 37 कहता है कि भारतीय नौसेना के 24वें प्रमुख मार्च 2019 में किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया किसको? करमबीर सिंह को, याद रखिएगा आपका आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 38, विश्व खाद्य पुरस्कार 2019 से सम्मानित साइमन एन ग्रोट किस देश के कृषि वैज्ञानिक हैं? तो ये किस देश के हैं? तो याद रखिएगा आपका आंसर नीदरलैंड हो जाएगा, ए आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फरवरी 2020 में किस शहर की पुलिस ने ऑपरेशन नकेल की शुरुआत की है? ऑपरेशन नकेल, तो सभी का याद होना चाहिए, गाजियाबाद आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा, यानी सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। पेरिस पेरिस पुस्तक मेले 2020 में किस देश को गेट्स ऑफ ऑनर के रूप में नामित किया गया है?
तो करेक्ट आंसर आपका 40 का देखा जाए तो ए हो जाएगा भारत। क्या हो जाएगा? भारत आपका राइट आंसर हो जाएगा। जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम कब से लागू किया गया है? चलिए बताइए। देखिए आपका सही उत्तर हो जाएगा 31 अक्टूबर 2019 को। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। विशेष ओलंपिक विश्व ग्रीष्मकालीन खेल 2019 का आयोजन कहाँ पे किया गया है? तो ये आपका किया गया है अबू धाबी में। सभी को आंसर याद होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 43 कहता है कि भारतीय वायुसेना ने पाकिस्तान के बालाकोट में जैश ए मोहम्मद के आतंकी ठिकानों पर जिस ऑपरेशन के तहत हमला किया था उसका कोड नेम क्या था? तो उसका कोड नेम देखा जाए तो ऑपरेशन बंदर हो जाएगा, यानी आपका आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा। बजट में किस पशुओं में होने वाली किस दो बीमारियों का समाप्त करने की बात की गई है? तो याद रखिएगा आपका 44 का आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा, बी और सी हो जाएगा। हाल ही में किस देश को अल्जाइमर रोग के निदान हेतु बीजी नौ सौ इकहत्तर नमक एक घरेलू दवा विकसित की गई है? तो सभी को याद होना चाहिए, चीन हो जाएगा। ठीक है, इंडिया आ, कहता है इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2019 के अनुसार सबसे बेहतरीन कानून व्यवस्था किस राज्य में है? यानी सबसे बेहतर, तो याद रखिएगा आपका महाराष्ट्र में हो जाएगा, यानी आपका आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन पे आते हैं कि हाल ही में भारतीय परमाणु ऊर्जा आयोग ने किस राज्य में 14,100 टन लिथियम के भंडार की खोज की है? तो इसका आंसर हो जाएगा कर्नाटक में। याद रखिएगा कर्नाटक में। फरवरी 2020 में किस देश ने अपने देश में जन्म दर को बढ़ाने के उद्देश्य से बेबी बोनस स्कीम की शुरुआत की है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए ग्रीस। याद रखिएगा ग्रीस आपका उत्तर हो जाएगा। भारत की पहली फ्रूट रेल की शुरुआत किस राज्य से की गई है? चलिए बताइएगा आंसर। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश से, यानी ए आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 50 कहता है कि हाल ही में किस कंपनी द्वारा वी थिंक डिजिटल कार्यक्रम की शुरुआत की गई है? तो आपका आंसर फेसबुक हो जाएगा। याद रखिएगा फेसबुक राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों आप सभी लोग का यहाँ पे 50 क्वेश्चन समाप्त होता है। देखते हैं कौन 35 क्वेश्चन सही करता है इन 50 में से। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही मिलते हैं।